कांड करे गोदी मीडिया और भुगते दिल्ली पुलिस। अब भुगतना तो पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि ये ऐसे लोगों को बचाने की जुगत में जुट जाते हैं जिन लोगों पर देश को बांटने का आरोप लगता है। इसलिए अगर ऐसे लोगों को बचाया जाएगा तो फिर फटकार तो सुप्रीम कोर्ट में ही लगेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ही फिर इस बात का इलाज कर सकता है दोस्तों, और इस बार भी सुप्रीम कोर्ट ने ही ऐसी, ऐसे मामले का इलाज किया है। किस मामले की बात कर रही हूँ, साथ ही डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने दिल्ली पुलिस को आखिर किस मामले में फटकार लगाई है, इस खबर में मैं आपको बताऊंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों 2021 में एक मामला सामने आया था। 19 सितंबर को, 19 दिसंबर को माफ कीजिएगा, 19 दिसंबर 2021 को एक मामला सामने आया था जिसमें हिंदू युवा वाहिनी ने एक दिल्ली में कार्यक्रम आयोजित किया था। इस कार्यक्रम में कथित तौर पर बताया गया, वैसे तो वैसे तो जो वीडियो वायरल हुआ था उसमें सुदर्शन न्यूज़ के जो संपादक हैं सुरेश चव्हाणके, वो साफ तौर पर नजर आ रहे थे, शपथ भी दिलाते हुए नजर आ रहे थे, लेकिन फिर भी कथित तौर पर इसको बोला गया कि कथित तौर पर वो उस कार्यक्रम में शामिल थे। अब ये जो मामला है, ये मामला इसलिए इतना तूल पकड़ता चला गया क्योंकि इस शपथ में ऐसी ऐसी बातें कही गई थी दोस्तों जो कि सीधे तौर पर देश के खिलाफ जा सकती है। अब जो आरोप लगा वो आरोप याचिका में तब्दील हुआ, याचिका जो है सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई और सुप्रीम कोर्ट में ये जो मामला है अभी भी इसकी सुनवाई जारी है। अब सुप्रीम कोर्ट में जब ये मामले की सुनवाई हुई तो सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने पूरे मामले को लेकर दिल्ली स-, दिल्ली पुलिस को कड़ी फटकार लगाई है। दोस्तों क्या कहा है इस वक्त आपकी स्क्रीन पर, आ, मैं जनसत्ता की खबर दिखा रही हूं। इस खबर के मुताबिक आ, क्या कहा गया है ये सुनिए। डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने सुरेश चव्हाणके के हेट स्पीच मामले में दिल्ली पुलिस को आड़े हाथों लिया है। 19 दिसंबर 2021 को एक घटनाक्रम में सुरेश चव्हाणके पर केस दर्ज हुआ था और उसी मामले पर सुनवाई करते हुए सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने नाराजगी जाहिर की, ऐसा बताया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने सुदर्शन टीवी के संपादक सुरेश चव्हाणके के नेतृत्व में हिंदू युवा वाहिनी द्वारा दिसंबर 2021 में आयोजित कार्यक्रम में हेट स्पीच केस में दोस्तों दिल्ली पुलिस को फटकार लगाते हुए आ, कुछ ऐसा कहा है जो कि इस वक्त सुर्खियां बन गया है। देखिए, डीवाई चंद्रचूड़ ने और जस्टिस पीएस नरसिम्हा की <clears throat> डिवीजन बेंच ने जांच अधिकारियों को दो हफ्ते के अंदर अंदर अपनी जो रिपोर्ट है, जो कि अभी तक डेवलपमेंट हुआ है इस पूरे केस में या अभी तक दिल्ली पुलिस ने जो भी जांच की है उससे रिलेटेड पूरी रिपोर्ट सौंपने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। साथ ही एक्टिविस्ट तुषार गांधी की याचिका पर वो सुनवाई कर रही थी, जो बेंच थी वो सुनवाई कर रही थी। अब दिल्ली पुलिस की ओर से additional solicitor general K M Nataraj पेश हुए थे दोस्तों, जिनसे सीजेआई ने पूछा कि जांच में अभी तक आप लोग कर क्या रहे हैं। पहले तो आप ये बता दीजिए कि जांच अभी तक पहुंची का है, जांच में आप लोग कर क्या रहे हैं। घटना 19 दिसंबर 2021 की है, पांच महीने बाद एफआईआर आपने दर्ज की। इक्कीस दिसंबर, उन्नीस दिसंबर 2021 की घटना है, पाँच महीने बाद एफआईआर दर्ज होती है, तो उसके बाद भी आठ महीने का समय मिलता है, लेकिन फिर भी इस मामले में कोई डेवलपमेंट नजर नहीं आ रहा है, उनका कहना था।
उन्होंने कहा कि एफआईआर दर्ज करने के लिए पाँच महीने का वक्त आप लोगों को क्यों चाहिए, ये सीजेआई ने कहा दोस्तों। इस पर के एम नटराज जो कि सॉलिसिटर जनरल हैं और जो इस पूरे केस में दूसरे पक्ष की तरफ से पेश हुए थे दोस्तों, दिल्ली पुलिस की तरफ से जो पेश हुए थे, उनका कहना था कि देरी जो है वो जानबूझकर नहीं की गई है, क्योंकि पुलिस इस मामले का वेरिफिकेशन कर रही थी इसलिए देरी हो गई। इस पर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने सवाल किया कि अब तक क्या-क्या कदम आपने उठाए हैं और क्या-क्या आपने किया है इस केस में, आप ये बताइए, कितने लोगों को आपने गिरफ्तार किया, क्या जांच की आपने, कितने लोगों से आपने पूछताछ की। सीजेआई ने फटकार लगाते हुए यह भी कहा दोस्तों कि 4 मई के बाद अब 8 महीने हो गए हैं, आपकी जांच कहां तक पहुंची है। पहले एफआईआर दर्ज करने में 5 महीने लगाए, अब 8 महीने बाद भी कोई प्रगति नहीं है, मुझे बताइए। इस पर एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ने दिशा निर्देश के बाद जवाब दाखिल करने के लिए कहा है। उन्होंने कहा है कि आप जब दिशा निर्देश जारी कर देंगे तो हम उसके हिसाब से जवाब दाखिल कर देंगे, लेकिन जवाब जो है देने के लिए कुछ नहीं था दिल्ली पुलिस के वकील के पास दोस्तों, क्योंकि जाहिर सी बात है कि केस को तकरीबन 2 साल हो चुके हैं। केस जब सामने आया उसके भी 5 महीने बाद एफआईआर दर्ज की गई। एफआईआर दर्ज करने में 5 महीने लग गए। ये सवाल सॉलिसिटर यहाँ पर सीजेआई चंद्रचूड़ साहब ने पूछा कि 5 महीने का वक्त क्यों चाहिए, और चलिए 5 महीने का वक्त आपने ले लिया, उसके बाद से अब तक 8 महीने का भी वक्त हो चुका है, 4 मई से लेकर 8 महीने अभी तक हो चुके हैं, लेकिन अभी तक भी आप, आपने इस पूरे केस को सुलझाया नहीं है और इस केस में अभी तक ना तो गिरफ्तारी की है ना तो जांच की आपने रिपोर्ट हमको सौंपी है, तो आप कर क्या रहे थे इतने समय से? ये दिल्ली पुलिस के वकील से पूछा गया है। किसने पूछा है? सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने पूछा है दोस्तों। अब 19 दिसंबर को हुआ क्या था ये आप समझिए, मामला क्या था जिस पर इतना बवाल मचा, इतना इस मामले ने तूल पकड़ा है। मामला ये था कि 19 दिसंबर 2021 को हिंदू युवा वाहिनी ने दिल्ली में एक कार्यक्रम का आयोजन किया था और इसके आयोजकों में कथित तौर पर सुदर्शन टीवी के संपादक सुरेश चौहान के शामिल थे। सुरेश चौहान के पर आरोप है कि उन्होंने इस कार्यक्रम में जानबूझकर एक समूह को भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए मरने मारने की शपथ दिलाई थी। हालांकि जो वीडियो वायरल हुआ था दोस्तों उसमें वो नजर भी आ रहे थे और ऐसा बाद में खबरें भी आई कि सुरेश चौहान के ने ये शपथ दिलवाई है कि हिंदू राष्ट्र इस पूरे देश को बनाना है और उसके लिए कथित तौर पर उन्होंने मरने मारने की भी बात कही थी। हेट स्पीच मामले जो है वो सबसे ज़्यादा बढ़े हैं इस बार, इस पूरे मामले के सामने आने के बाद ही ये जो डेटा है ये सामने आया था। तो देखिए, हेट स्पीच के केस में सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को फटकार लगाई क्योंकि गोदी मीडिया उसको उस तरीके से पेश कर रहा है। आप एक बात को समझिए कि सुरेश चौहान के एक चैनल को चलाते हैं, सुदर्शन न्यूज़ उनके चैनल का नाम है, उस न्यूज़ चैनल के वो संपादक हैं, वो पत्रकार कहते हैं खुद को, साथ ही पत्रकारिता धर्म निभाने की भी बात कहते हैं। लेकिन अगर आप एक कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, जैसा आप पर आरोप लग रहा है, और आप उस कार्यक्रम में शामिल होकर अगर इस तरीके से लोगों को शपथ दिलवा रहे हैं तो क्या उसे पत्रकारिता कहा जाएगा?
क्या आप एक पत्रकार कहलाएँगे? ये सवाल उठता है दोस्तों। साथ ही आरोप कई लगे हैं सुरेश चव्हाणके पर कि उन्होंने अपने चैनल के ज़रिए अपने बयानों के ज़रिए नफरत फैलाने का काम किया। ये आरोप समय समय पर उनके ऊपर लगते आ रहे हैं अभी तक। अब ये जो हेट स्पीच का मामला है, ये सिर्फ एक हेट स्पीच का मामला नहीं है दोस्तों। मैं आपकी जानकारी के लिए आपको पूरा डेटा बताना चाहूंगी कि कुछ समय से हेट स्पीच में कितनी बढ़ोतरी हुई है और अभी तक हेट स्पीच के मामले दिन पर दिन कैसे बढ़ते जा रहे हैं। 2020 तक का डेटा आपको बता देते हैं। देखिए, हेट स्पीच के मामले जो है वो बढ़े हैं। एनसीआरबी की रिपोर्ट सामने आई थी दोस्तों, जिस रिपोर्ट में ये खुलासा हुआ कि सात सालों में, सात वर्षों में 500 प्रतिशत इजाफा जो है वो हेट स्पीच में हुआ है। और 2014 में हेट स्पीच के जो मामले 323 थे वो 2020 में 1804 हो जाते हैं। सबसे ज़्यादा केस बीजेपी नेताओं पर दर्ज हैं। तकरीबन 27 विधायकों, सांसदों ने इस बात को खुद शपथ पत्र में स्वीकार किया है कि उनके ऊपर हेट स्पीच के मामले दर्ज हैं। तो फिर सवाल ये उठ रहा है कि हेट स्पीच को बढ़ावा कौन दे रहा है, और अगर बढ़ावा दिया जा रहा है तो फिर उसमें पत्रकार कैसे शामिल हो रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि हेट स्पीच जो है, इसके ज़रिए आप समाज में नफरत घोलने का काम करते हैं, आप समाज में हिंसा भड़काने का काम करते हैं, और अगर आपके खिलाफ एफआईआर होती है तो आपके ऊपर एक्शन लिया जाना ज़रूरी है कानून के मुताबिक। लेकिन तब क्या कहा जाएगा जब जिनके जिस पुलिस के आधार पर एफआईआर हुई है वो पुलिस उस पर एक्शन ही नहीं लेना चाहती है। दिल्ली पुलिस ने पाँच महीने बाद एफआईआर की और एफआईआर की तो अभी तक जांच क्या की, इस बात की रिपोर्ट अभी तक सुप्रीम कोर्ट में सौंपी नहीं गई है दोस्तों। जबकि मामला ये सामने आ रहा है, बात ये सामने आ रही है कि डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने ये बात कही है कि अगर आपने जांच की है और आपने इस पूरे मामले में कुछ प्रगति की है, कुछ डेवलपमेंट किया है, अभी तक गिरफ्तारी की है या फिर जांच की है किसी चीज़ की, या पूरे मामले की जांच की है कि आखिर ये कार्यक्रम आयोजित क्यों हुआ, किसकी परमिशन से हुआ और इस आयोजन में ऐसी शपथ दिलवाई गई कि नहीं दिलवाई गई, अगर ये सारी जांच आपने की है तो आप रिपोर्ट सौंपिए, और रिपोर्ट नहीं है तो फिर बताइए कोर्ट में कि रिपोर्ट क्यों नहीं है, इतने समय से आप कर क्या रहे थे। ये तमाम तरीके के सवाल सुप्रीम कोर्ट में उठे हैं दोस्तों। ऐसे में देखना ये होगा कि इस मामले में आगे जवाब दाखिल किया जाता है या फिर नहीं किया जाता। वही जवाब जिसको दाखिल करने के लिए दिल्ली पुलिस के वकील ने कहा है कि हम जवाब जो है दाखिल करेंगे। अब जवाब दाखिल होता है नहीं होता है ये देखने वाली बात होगी, उसकी अपडेट भी लेकर आप तक पहुंच जाएंगे। फिर बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।